मेरे प्यारे दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल इसके सवनू टेक वर्ल्ड में तो दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी ख़बर है होली में सभी लोग घर आना चाहते हैं लेकिन ट्रेनों में भीरभार होने के चलते उन्हें टिकट नहीं मिल पाता है इसी को देखते हुए रेलबे ने कुछ होली एस्पेसल ट्रेन चलाने की बेवस्था की है तो आपको इस वीडियो में बताऊंगा वो कौन कौन सी ट्रेन है जो आपके सहर यानी इपी और बिहार में आएगी तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आप सारा डावट किलियर हो सकें और अभी तक आप हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं दोस्तों इस ट्रेन में सेन्यान श्रेनी के आठ एसी टू टियर के वन एसी थ्री टियर के हाइप समान श्रेनी के दो पाउरकार दो सहीत अठार कोच सामिल है दोस्तों इस ट्रेन हमदाबाद से 23 बजकर 25 मिनट पर 18-39 को खुलेगी और गौरतपुर, नडियाड, गुधरा, दहोद, रतलाम, नागदा, कोटा, सवाई, मधपूर, गंगापूर सीटी, बेयाना, आगराफोट, टुंडला, कानपूर, इलहाबाद, पंडित दिन द्या उपाध्याई, बक्सर, आरा, दानापूर, होते हुए, पटना पहुचेगी, खेक उसी तरह, पटना से 23, 12, 19 को, 11 बज़े से यह ट्रेन खुलेगी, और फिर उसी तरह से, उसी ग्रोट होते हुए, पटना, दानापूर, आरा, बक्सर, होते हुए, अहमदाबाद, 19 तारीक पहुचेगी, तो दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, इस ट्रेन से आप असानी से अपने घर आ सकते हैं, और परिवार के संग हसी खुशी होली मना सकते हैं, चलिए दोस्तों, दूसरी ट्रेन की बात कर लेते हैं, एक और ट्रेन है, जिसका ट्रे गाधिधाम एस्टेशन से 17 बजकर 40 मिरट पर 15-3-2-19 को खुलेगी और गाधिधाम भचावू, समाख्याली, अहम्दाबाद, गोरतपूर, नडियाद, गोधरा, रतलाम, नागदा, भवानी मंडी, कोटा, सवाई माधपूर, गंगापूर सिटी, हिंडोन सिटी, ब्याना भरतपूर, अचनेरा, मथुरा जक्षन, कास गंज, फरुखाबाद, कानपूर सेंट्रल, लखनव, बाराबंकी, गोंडा, बस्ती, गोरखपूर, दिवरिया सदर, सिवान जक्षन, छपरा, छपरा ग्रामिन, हाजीपूर, बरावनी जक्षन, बेगुसराय, साहिपूर कमा मुंगेर, रतनपूर, सुल्तान गंज, होते हुए, भागलपूर, 17,3,2,19, को 18 बजे पहुचेगी, ठीक उसी तरह, भागलपूर से 18,3,2,19, को 6 बज कर 30 मिनट पर, भागलपूर, सुल्तान गंज, बरावनी जक्षन, गोरखपूर, लखनव, होते हुए, गाधी धाम, 23, 23,2,19, को 8 बजे पहुचेगी, इसका ट्रेन नमबर है, 094,52, तो आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि इस ट्रेन से आप असानी से अपने घर आ सकते हैं, और अपने परिवार के से हसी खुशी होली मना सकते हैं, तो दोस्तों, अगर यह मेरा वीडि परिवार के संग खुली मना सकें, फिर मिलेंगे नई जनकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद,